हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ Parker का top five Parker pen under three hundred rupees. और ये जो आप देख रहे हो ये मेरी पूरी की पूरी Parker Pen की कलेक्शन है, जो कि छः ही पेन है, क्योंकि आपको पता है Parker कितना महंगा पेन है। तो आइए फिर मैं आपको रिव्यू शुरू करता हूँ। तो ये जो आप Parker Pen देख रहे हो ये मेरे ज़िंदगी का सबसे पहला Parker Pen था, जो कि मैंने दस या ग्यारह साल पहले लिया था। और इसकी हालत आप देख ही सकते हो, टूट फूट सी गई है, आप जैसे देख के आप बता ही सकते हो आराम से। और ये एक Fountain pen है और इसकी प्राइस वन फिफ्टी रुपीज़ के आसपास ही थी, है ना। और बाकी आ, इसका एग्जैक्ट नेम तो मुझे याद नहीं है, पर कुछ Parker वेक्टर जैसा ही कुछ होगा, क्योंकि Parker का ऑलमोस्ट सारे पेन Parker वेक्टर ही होते हैं। तो देखा जाए तो आप देख सकते हो इसकी हालत थोड़ी सी ख़राब है, क्योंकि इतना पुराना पेन है, पर फिर भी ये लिखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। और इसके साथ आपको एक इन कन्वर्टर भी मिल जाता है। तो अगर आप एक Fountain pen लेना चाहते हैं वो भी Parker का, और आपको पता नहीं है कि Parker लिखता कैसा है, कैसा है आपके लिए है कि नहीं, तो आप अपनी Parker की जर्नी एक इस जैसे वन फिफ्टी रुपीज़ के सस्ते पेन के साथ शुरू कर सकते हो। पर इसकी बॉडी बिल्कुल ही बहुत ही कमज़ोर प्लास्टिक की बनी होती है, तो थोड़ा सा ध्यान से रखना, नहीं तो मेरी तरह आपका भी कैप इस तरह टूट सकता है। तो आइए मैं दूसरे पेन की तरफ चलता हूँ। दूसरा पेन ये है, ये भी थ्री फिफ्टी रुपीज़ का है और ये भी एक Fountain pen है, Parker वेक्टर का Fountain pen है। आप जैसे कि देख ही सकते हो, इसको ब्लैक कलर में अवेलेबल है और साथ में मेरे ख्याल से इसका ब्लू कलर भी आता है, I am not sure. और बाकी अगर मैं इसके बॉडी वगैरह की बात करूँ, आप देख ही सकते हो, तो हल्का सा ही इसका बॉडी थोड़ा सा गंदा हो जाता है, जबकि ये ब्लैक है तब भी। और इसकी बॉडी बहुत ही ज़्यादा अच्छे प्लास्टिक और मेटल की कॉम्बिनेशन से बना हुआ है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और बाकी इसकी क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, तो हल्का सा गिर विर जाए तब भी मतलब ये टूटेगा नहीं। और ऑफकोर्स यार साढ़े तीन सौ का है। और लिखने में भी बहुत अच्छा है, आप देख सकते हो बिल्कुल ही स्लीक बॉडी और स्लीक निब है इसका एज़ कंपेयर टू द ये। आप देख सकते हो इनकी निब अगर आप कंपेयर करो तो निब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बिल्कुल ही सेम है, पर इसकी जो ये वाली मतलब जहाँ से आप पेन को होल्ड करते हो वो थोड़ा सा मोटा है और ये बिल्कुल ही स्लीक बॉडी है। आप जैसे कि अगर कंपेयर करो सही से। और इसके साथ भी आपको एक इन कन्वर्टर और दो रिफिल बड़े वाले फ्री में मिल जाते हैं। और इसकी जो कॉस्ट है वो थ्री फिफ्टी रुपीज़ है। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इसकी मैंने एक बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड और बहुत ही अच्छी वीडियोस विद एडवांटेज डिसएडवांटेज सब कुछ बना रखी है इस वाले पेन की, और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यार मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखना अगर आप इस पेन को लेने की सोच रहे हो या कोई भी Parker Fountain pen को लेने की सोच रहे हो तो। तो आइए दूसरे पेन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमारे पास यहाँ पे है Parker का जो स्टैंडर्ड पेन, जो कि वन फिफ्टी रुपीज़ का आता है। और आपको ये दो वेरिएंट में मिल जाता है, हंड्रेड रुपीज़ का भी आपको कहीं कहीं मिल जाएगा, इसके एक सस्ता वेरिएंट भी आता है, पर ये वन फिफ्टी वाला है। तो आप देख सकते हो ये ये भी बिल्कुल ही इसके तरह बिल्कुल ही प्लास्टिक बॉडी का बना होता है।
और आप अगर अंदर देखो तो अंदर में इसके एक रिफ़िल था, ठीक, पर क्या था इसका रिफ़िल ख़त्म हो गया था तो मैंने इसको साइड में कर दिया। पर ये पूरा का पूरा बॉल पेन था, ठीक, तो बॉल पेन मतलब इसमें जो रिफ़िल लगती है वही रिफ़िल इसमें भी लगती है। तो हाँ बिल्कुल ही सेम रिफ़िल है क्योंकि ये बॉल पेन है। और बाकी अंदर की तरफ दिखाऊँ तो अंदर बिल्कुल खोखला ही है। पर यार सच बता रहा हूँ वन फिफ्टी रुपीज़ ये नॉर्थ वर्थ इट है, क्योंकि इसकी जो रिफ़िल आती है Parker की बॉल पेन की, अगर आप इंडिविजुअली लेने जाओ वो सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी रुपीज़ की आती है। तो यार Parker वालों आप क्या मुझसे वन हंड्रेड एंड नहीं नाइन्टी जो उतना भी होता है यार कैलकुलेट कर लेना, उतना रुपीस यार आप मुझसे ले रहे हो एक सिर्फ प्लास्टिक बॉडी के लिए, तो नॉर्थ वर्थ इट. आप खुद ही देखो बिना रिफ़िल के एक प्लास्टिक बॉडी से कम नहीं लगता ये पेन, ठीक, रेड कलर का या और भी किसी कलर का आप ले रहे हो तो। तो इसको मैं उतना रिकमेंड नहीं करता हूँ। अगर आपको हंड्रेड रुपीज़ में मिलता है तब भी नहीं, क्योंकि अगर फोर्टी रुपीज़ की भी अगर बॉडी है तो नॉर्थ वर्थ इट है, सिर्फ एक प्लास्टिक की बॉडी फोर्टी रुपीज़ की नहीं। तो इस पे आ जाते ये वाला पेन थोड़ा सा बहुत ही बेटर पेन है as compare to this one, ठीक। ये वाला आपको ज़्यादातर टाइम वन फिफ्टी रुपीज़ का मार्केट में मिलेगा, कभी कभार हंड्रेड रुपीज़ का मिल जाता है अगर आपको मैन्युफैक्चरिंग डेट पुरानी मिल जाती है या स्टेट वाइज भी डिपेंड करता है। पर ये वाला पेन आपको डेफिनेटली हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर का नहीं मिलेगा। इसका नाम है Parker Beta neo और इसका भी ये बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड एडिशन पेन था और हो सकता है अभी भी आपको पुरानी मैन्युफैक्चरिंग डेट के साथ अगर आपके सिटी में मिलता हो तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो इसकी जो मतलब वीडियो है वो भी मैंने डेडिकेटेडली बहुत ही अच्छी वाली बना रखी है, क्योंकि मुझे जब मैंने इसको पहली बार ख़रीदा था तो मुझे डाउट था कि असली पेन है भी कि नहीं Parker का। तो मैंने एक वीडियो और भी बना रखी है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, इसकी और इसकी वीडियो, इन दोनों की वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, एक बार आप ज़रूर इसको चेकआउट करना, बहुत ही अच्छी वीडियोस हैं। और ये भी हंड्रेड रुपीज़ का है, प्लास्टिक बॉडी का ही है और इसमें भी आपको बॉल रिफ़िल ही मिलती है, बिल्कुल ही बॉल वाली रिफ़िल मिल जाती है। जबकि इस वाले पेन में आपको रोलर बॉल और बॉल दोनों मिल सकता है, पर इसमें आपको बॉल ही मिलता है। अगर आपको रिफ़िल देखनी है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें देखिए एक स्प्रिंग भी लगा है, मुझे नहीं पता है ये स्प्रिंग है किस लिए है, एक अंदर स्प्रिंग है, आ, आपको अगर दिख रही हो तो ठीक, एक अंदर स्प्रिंग लगी हुई है, जबकि एक नॉन उस टाइप की आ, पेन में जिसमें कि ज़रूरत है ही नहीं। आप देख सकते हो कि इसमें एक गड़बड़ हो चुकी है स्प्रिंग की वजह से मेरे ख्याल से। रिफ़िल निकालते वक्त ये जो निब है वो रिफ़िल से अलग हो चुकी है, शायद मुझे उसको ठीक करना पड़ेगा, जबकि Parker के साथ ये होना नहीं चाहिए था। तो इसको मैं सही कर लेता हूँ, फिर आगे की वीडियो में बढ़ते हैं। यार अब मैंने इस रिफ़िल को सही तो कर लिया है, पर आप खुद ही बताओ ऐसे क्वालिटी अगर Parker देगा तो कैसे चलेगा।
Parker Beta neo को मैंने बहुत दिन से यूज़ नहीं करा था क्योंकि आपको पता ही है मेरे पास बहुत सारे पेन हैं। तो अभी मैंने इसको बहुत दिन बाद खोला या वो करा तो यार पूरी की पूरी जो निप थी वो इस रिफिल से अलग हो चुकी थी और अभी भी मतलब सही से बैठ नहीं रही है, इसको आराम से खींचो तो ऐसे निकल जा रहा है। तो यार ये तो एक्सपेक्ट मैं नहीं कर सकता हूँ Parker के साथ। आप देख सकते हो Parker का ओरिजिनल रिफिल है, तो यार ये चीज़ अनएक्सपेक्टेड थी और इसीलिए मैंने इस पेन को यार कुछ लोग कहते हैं लिमिटेड एडिशन पेन था, कुछ लोग कहते हैं Parker ने नया कुछ निकाला था या पता नहीं यार ये पेन कैसा है, असली है भी कि नहीं, मुझे अब भी डाउट हो रहा है। तो यार एक बार जो वो वाली मैंने वीडियो बनाई थी उसकी उसकी मैं लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप ज़रूर चेकआउट करना। क्योंकि यार एक Parker के पेन में इस तरह के सौ रुपये के पेन में स्प्रिंग डालना, वो भी इस तरह की रिफिल जिसमें निकल रही हो, क्योंकि Parker की ये क्वालिटी नहीं है। आप देख रहे हो खुद ही ये निकल रहा है। आ, सही में यार पता नहीं ये पेन क्या है। इस पेन से मैं खुद परेशान हूँ क्योंकि आज तक मुझे पता ही नहीं चला ये असली है नकली है क्या है। तो एक बार इसके वीडियो इंडिविजुअल वीडियो को ज़रूर चेक करना, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे है मेरे पास जो सबसे महंगे और एग्जीक्यूटिव क्वालिटी के प्रीमियम पेन्स, जो कि ये तीन सौ रुपये के आसपास। तो आइए मैं इससे स्टार्ट करता हूँ। इसमें आपको देखिए कितना प्यारा सा डिब्बा भी मिल जाता है पेन के साथ। और वैसे यहाँ डिब्बा आपको इसके साथ भी मिल जाता है। ये साढ़े तीन सौ का पेन था। और आ, वैसे आपने सोचा होगा मैंने तो top five pen under three hundred लिखा है। ये देखो थ्री हंड्रेड मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि आप अगर अमेज़ोन पे अपने आँखें गड़ाए रखो बिल्कुल ये एकदम एक ईगल की तरह, तो आपको पक्का किसी ना किसी सेल में ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ का आपको आराम से मिल सकता है, आराम से, ठीक। और अभी तो यार बहुत से सेल आने बाकी है, बहुत से फेस्टिवल्स आ रहे हैं, रक्षाबंधन वगैरह वगैरह, तो आराम से आपको मिल ही जाएगा। और ये भी थ्री फिफ्टी रुपीज़ का इसका ओरिजिनल प्राइस है, पर आपको ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ में बिल्कुल ही किसी सेल वेल में मिल जाएगा। और इसकी भाई साहब ये मेरा फेवरेट पेन है, मतलब क्वालिटी वाइज में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, पूरा का पूरा हैवी पेन है, अच्छा खासा प्लास्टिक, मतलब बहुत ही अच्छा क्वालिटी का प्लास्टिक और मेटल का कॉम्बिनेशन का पेन बना हुआ है। अब अंदर भी देखो यार कितना एकदम बढ़िया सा डिज़ाइन आता है इसका, ठीक, आप देख ही सकते हो जैसे कि। और अगर मैं खोल के भी दिखाऊँ इसको तो थोड़ा सा टाइट है, हाँ ये देखो रोलर बॉल पेन है, बॉल नहीं है, पर देखो यार क्या मोटी रिफिल है, एकदम बढ़िया वाली, एकदम मस्त क्वालिटी की पेन है, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, आप इसको आराम से ले सकते हो, ठीक। और बाकी यहाँ पे मेरे पास लास्ट है जॉटर। जॉटर एक बॉल पेन है जो कि एकदम फर्स्ट क्लास क्वालिटी का है, ठीक। ये भी अच्छा खासा हैवी मेटल पेन है, मतलब प्लास्टिक और मेटल का कंबाइंड पेन है। और बाकी आपकी इसकी क्वालिटी आप देख ही सकते हो आराम से एकदम, ठीक। और एकदम जो आवाज़ निकलता है ना कटक कटक का, वो तो भाई साहब हैवी है।
देखा, तो एकदम मस्त क्वालिटी का। आइए अब मैं इन छः पेन से एक बार आपको लिख के दिखा देता हूँ, फिर वीडियो को कंक्लूड करते हैं। तो ये आ गई हमारे पास हमारी नोटबुक। तो आइए सबसे पहले इस घटिया पेन से स्टार्ट करते हैं, जो कि मुझे पता भी नहीं असली है कि नकली है। और एक बार उस वीडियो को यार प्लीज़ चेकआउट करना है इस पेन के लिए, at least Parker neo, Parker Beta neo, ठीक। हाँ चलेगा भी नहीं मेरे ख्याल से, चलो चल तो रहा है एटलीस्ट। ऐसे लिखने में मुझे बुरा नहीं लगा, सच बता रहा हूँ। पर और जब आ, अभी तो इसकी नेब इस तरह निकल गई है, मैंने आपको अभी अभी दिखाया, इसीलिए ये थोड़ा सा लाइट चल रहा है, नहीं तो वैसे लिखता भी अच्छा है। पर यार इस तरह से रिफ़िल का निकल जाना ये Parker की क्वालिटी है नहीं, तो I don't know ये असली है भी कि नहीं है। ये Parker Beta neo है, नियो, ठीक। तो एक बार चेकआउट ज़रूर कर लेना इसको, ठीक। मैं लिंक इन डिस्क्रिप्शन दे दूँगा। आइए फिर दूसरे पेन के पे भी आ जाते हैं, लिखने में इतना बुरा है नहीं। तो आइए हाँ, मैं आ जाता हूँ इस पे, आ, इस वाले पेन पे, ठीक। आ, ये है Parker का रोलर बॉल पेन। थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आप थोड़ा सा अच्छा व्यू मिल जाए। तो ये देखिए, अच्छा खासा डार्क और स्मूथ पेन है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें भी। वैसे देखिए मेनली Parker Pen रोज़ के लिए नहीं होता, ये सिग्नेचर पेन है, सिग्नेचर्स के लिए होता है, ठीक। आइए और मैं अब आपको दिखा देता हूँ इससे लिख के। ये वाला है आपका Parker जॉटर। जॉटर तो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, मैं इसको बहुत बार यूज़ कर चुका हूँ। ये देखिए, देखिए कितना स्मूथ पेन है। और अगर मैं तीनों की क्वालिटी को अगर पास से कंपेयर करूँ तो देख सकते हैं आप रोलर बॉल वाला हल्का सा डार्क और मोटा ज़्यादा लिखता है as compare to the ball one, आप जैसे कि देख ही सकते हो, ठीक। तो मेन बात की एक बात, ये दोनों ही पेन बहुत ही अच्छा है। अगर आपको बॉल अच्छा लगता है तो आप बॉल लीजिए, अगर आपको रोलर बॉल अच्छा लगता है तो आप रोलर बॉल लीजिए। बॉल के लिए आप जॉटर ले लीजिए, जॉटर बहुत ही अच्छा पेन है, आपको क्लिक सिस्टम भी मिल जाता है। और रोलर बॉल में आपको एकदम एक प्रीमियम फील वाला, मतलब वही अमीरों वाला फील आ जाता है, ठीक। और बाकी ये जो तीन पेन हैं, इन तीन में में से ये Fountain pen बहुत ही अच्छा है। हो सकता है इसमें रिफ़िल ना हो तो ना चले, हाँ एज़ एक्सपेक्टेड इसमें रिफ़िल नहीं है। तो इसकी भी मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप एक बार यार उसको भी चेक कर लेना, तो वहाँ पे आपको Parker के Fountain pen की क्वालिटी की भी पता चल जाएगा। और एक चीज़ मैं आपको बता देता, आपने सोचा मैंने इससे तो लिख के आपको दिखाया ही नहीं। देखिए Parker के जितने भी रिफ़िल होते हैं सारे के सारे सेम होते हैं, ठीक। आ, चाहे ये बोलो चाहे ये बोलो, तो आप अमेज़ोन से कोई भी रिफ़िल लेके किसी में भी लगाओ, सारे के सारे रिफ़िल सेम होते हैं, बस बॉडी क्वालिटी का डिफरेंस आ जाता है। तो आ, मुझे बस इतना ही बताना था। तो अगर आपको कोई भी Parker Pen किसी को गिफ्ट करना है तो मैं आपको ये दोनों रिकमेंड करूँगा, ठीक, ये या फिर ये, क्योंकि किसी किसी को ना Fountain Pen अच्छा लगता भी नहीं है तो वो अपने डेली यूज़ के लिए यूज़ नहीं कर पाता, इसलिए मैं Fountain Pen को रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। ठीक, अगर गिफ्ट करना तो यार डेफिनेटली आप जॉटर या इसमें से आप डेफिनेटली गिफ्ट करो। मेरा चॉइस रहेगा जॉटर। जॉटर बहुत ज़्यादा स्मूथ है as compare to the roller ball one. ठीक, और बाकी अगर आपको सस्ते में लेना है, सस्ते में आप, मैं कहूँगा इस वाले पेन के लिए जाना और कोई पेन के लिए मत जाना। इसमें आपको बॉडी क्वालिटी के अलावा रिफ़िल में कोई कॉम्प्रोमाइज़ मिलेगा नहीं, क्योंकि रिफ़िल बिल्कुल ही सेम होती है Parker की सारे। और ये वाला मत लेना यार, अगर आपको कहीं दिख भी जाता है, मैंने गलती करी थी, हंड्रेड रुपीज़ का ही था, पर I don't know ये असली है कि नकली। और यार इन दोनों की वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी, आप चेकआउट कर सकते हो। और बाकी इसके अलावा बाकी हाँ पेन्स की भी इंडिविजुअल वीडियो है, तो वो भी आप जाके एक बार चेकआउट कर सकते हो मेरे चैनल पे सर्च करके। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। तो यार लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Bye bye, tata.